इस वीडियो से हम सीखेंगे। अब तक हमने जाना समीकरण यानी Equation चर पर एक प्रतिबंध होता है। इसके बाएं पक्ष यानी एलएचएस और दाएं पक्ष यानी आरएचएस का मान बराबर होता है, जो व्यक्त किया जाता है समता यानी इक्वल के चिन्ह से। हर समीकरण का केवल एक ही हल यानी solution होता है जो समीकरण को संतुष्ट करता है। कुछ उदाहरणों से अब हम समीकरणों को और अच्छे से जानेंगे। उदाहरण, बताइए कि नीचे दिए गए कथनों में चर वाले समीकरण कौन से हैं। समीकरण में एक या अधिक चर होना चाहिए एवं बायां पक्ष दाएं पक्ष के बराबर होना चाहिए। 25 ऋण बारह धन आठ बराबर पाँच। इसके दोनों पक्षों में समता का चिन्ह यानी इक्वल साइन है, लेकिन दोनों तरफ चर नहीं है बल्कि निश्चित संख्याएं हैं। इसे हम सांख्यिक समीकरण यानी न्यूमेरिक Equation कहते हैं। पाँच जेड धन चार, इसमें दो पक्ष नहीं है, इसलिए यह समीकरण नहीं है। यह चरों वाला व्यंजक यानी अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है। X धन पाँच दो से कम है, इसमें दो पक्ष तो है लेकिन वे बराबर नहीं है, इसलिए यह भी समीकरण नहीं है। सात आर ऋण नौ बराबर दो, इसमें दो पक्ष है और वे बराबर है, इसलिए यह एक समीकरण है। नौ टी गुना दो सात से अधिक है, इसमें दो पक्ष तो है लेकिन वे बराबर नहीं है, इसलिए यह भी समीकरण नहीं है। Y बटे तेरह धन दो बराबर एक, इसमें दो पक्ष है और वे बराबर है, इसलिए यह एक समीकरण है। अगला उदाहरण, कुछ फलों को दो समान भागों में बांटने पर एक भाग में दस फल आते हैं। इस कथन को समीकरण में व्यक्त करें। यहाँ हमें फलों की संख्या ज्ञात नहीं है, इसलिए इसे चर n माने। N फलों के दो समान भाग बनाने हैं, यानी यहाँ हमें n फलों को दो से विभाजित यानी डिवाइड करना होगा। इस तरह से हर एक भाग में फलों की संख्या हुई n बटे दो, लेकिन हमें यह ज्ञात है कि हर एक भाग में फलों की संख्या है दस। इसका अर्थ हुआ n बटे दो का मान दस के बराबर है, अर्थात n बटे दो बराबर दस। इस तरह से दी जानकारी के लिए हमने n बटे दो बराबर दस यह समीकरण बनाया। इस तरह से हमने जाना कि समीकरणों को कैसे पहचानें और दी जानकारी से समीकरण कैसे बनाएं। अगले वीडियो में हम समीकरणों से जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाओं को दूर करेंगे।